कि अभी थोड़ी दिर पहले मीडिया से मुझे पता चला कि इन लोगों ने मनीश से सोदिया जी के खिलाफ कोई केस भेजाया सीविया को और बहुत जल्दी कुछ दिनों के अंदर सीविया मनीश जी को गिरफतार करने वाली है मैंने तो आपको तीन-चार महीने पहले ही बता दिया था इनके लोगों ने हमें बताया था कि मनीश जी को ये गिरफतार करने वाले हैं जल्दी गिरफतार करने वाले हैं तीन-चार महीने पहले बताया था मैंने प्रेस कॉंफरेंस करके उसके वाद अपने कई भाशनों में असेंबली में मैंने कहा था कि मनीश को गिरफतार करने वाले हैं तो तीन-चार महीने पहले जब इनके लोगों ने मुझे बताया कि मनीश जी को गिरफतार करने वाले हैं मैंने का मनीश ने क्या कर दिया के अंदर एक नाया सिस्टम लागू किया गया है पहले यह तै किया जाता है कि कि सादमी को जेल भीजना है और फिर उसके खिराफ एक मन गडंत जूटा केस बनाये जाता है और उसे जब्रदस्ती pile भीजा जाता है एक अब लागो हुआ है मीडिया से अभी तक जो मुझे पता चला है कि जो जो ये आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं मैंने सारा अभी चेक कराया पूरा का पूरा केस बिल्कुल जूठा है बिल्कुल जूठा है उसमें रत्ती भर की भी सच्चाई नहीं है मैं मनीज से सुधिया को 22 साल से जानता हूं संद 2000 में पहली बार मिला था मनीज ये से एक बेहद कटर इमानदार आदमी है कटर देश भगता आदमी है हमारे देश में पिछले 75 साल में कि सरकारी स्कूलों का बिड़ा गर्ग कर दिया था इन सारी सरकारों ने मिलकी इन सारी पार्टियों ने मिलके, बहुत बुरा हाल कर दिया था इन लोगों ने, करोडो करोडो बच्चे, गरीबों के बच्चे जो इन सरकारी स्कूलों में पढ़ते थे, उनका भविश्य अंधकार में था, कोई उमीद नी थी, गरीब का बच्चा गरीब बनेगा, अमीर का बच्चा अमीर बनेगा, गरीब का बच्चा मजदूरी करेगा, रिक्षा चलाएगा, अमीरों के बच्चे अमीर बनेंगे, ये एक सिस्टम पूरे देश के अंदर लागू हो गया था, पहली बार आम आदमी पार्टी की जब सरकार बनी दिल्ली के अंदर मनी सिसोधिया ज साथ दिन मेहनत करके दिल्ली के सरकारी स्कूलों को शांदार बनाया, ऐसा बनाया कि अब अमीर लोग भी अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में भरती करा रहे हैं, अमीरों के और गरीबों के बच्चों को एक जैसी शिक्षा मिल रही है, दिल्ली के सरकारी स्कूलों के के करोड़ों करोड़ों बच्चों को एक उमीद दी है कि सरकारी स्कूल भी ठीक हो सकते हैं गरीबों के बच्चों का भविश्य भी अच्छा हो सकता है मैं पूछना चाहता हूं कौन भ्रष्टाचारी ऐसा है इस दुनिया के अंदर जो सविरे छे वजे उठके स्कूलों के दौरे निकल जाता है बच्चों का भविश्य बनाना चाहता है कौन भविश्य अचारी आसा तो जेल से हमें डर नियुक्तानaled को थोड़ Mae को यह लोग समझ लें कि इनको इनको लगता होगा कि येवं वह से हमें डर नियुक्ता है कि तुम लोग सावर्कर की अगरे और तो कि में अग्रेजों से माफी मांगी थी हम लोग भगत सिंग के अउलाद हैं हम भगत सिंग को अपना दर्श मानते हैं जिसने अंग्रेजों के सामने जुकने से बना कर दिया और फांसी पर लटक गया हमें जेल से फांसी के फंदे से डरने लगा कई बार जेल हुआ है हम लोग एक यह सोचने की बात है कि हाथ दो के हमारे पीछे क्यों पड़े हैं आम आदमी पार्टे के पीछे क्यों पड़े हैं इतने हमारे मलेज को यह जेल भेज चुके सारे छूट छूट के आगए और कोट ने जब छोड़ा तो ऐसे गंदे गंदे और पास किये इन लोगों के खिलाफ कि क्या जूटे सचे केस मना रहे हो सतिंदर जैन को इन्होंने गिरफतार कर लिया जूटे केस में पिछले महीन है अब मनी सिसोधिया जी को गिरफतार करन कारण है पहला कारण आम आदमी पार्टी वाले कट्टर इमानदार है और पूरे देश को भरोसा हो गया आम आदमी पार्टी वाले कट्टर इमानदार है सारा देश कहता है और कुछ भी हो लड़के हैं तो इमानदार है यह लोग जूटे केस बना बना के हमारे उपर फैकना चाहते हैं ये दिखाना चाहते हैं दुनिया को कि देखो ये भी हमारे जैसे ही हैं जैसे हम भ्रष्ट हैं ये भी वैसे ही हैं ये भी भ्रष्टाचारी हैं पर दुनिया इनके यकीन नहीं कर रहे हैं दुनिया खुदी कह रहे हैं कि जूटे केस लगा रहे हैं तो जो म परजी कीचड तुम फेंक लो कीचड चिपक ने रहा हमारे उपर पाक साफ है हम लो सच्चाई के रस्ते पे चलते हैं भगवान हमारे साथ है दूसरा कारण यह हमारे पीछे क्यों पढ़े हैं हाथ दो के जब से पंजाब में आम आदमी पार्टी जीती है पूरे देश के अं नहीं चाहते कि आम आदमी पार्टी पूरे देश के अंदर इनकी टक्कर में खड़ी हो पर मैं नहीं कहना चाहता हूं तुम जो मर्जी कर लो आम आदमी पार्टी अब आम आदमी पार्टी को पूरे देश में फैलने से कोई नहीं रोख सकता आम आदमी पार्टी पूरे द अच्छी सडकें, पानी मिले, अच्छी बिजली मिले, सब लोग अच्छी सुविधाई चाहते हैं हर आदमी चाहता है देश के ब्रष्टा चार कातमों, हर आदमी चाहता है मेरा देश दुनिया का नंबर वन देश बने अब आम आदमी पार्टी से ही उम्मीद है पूरे देश के लोगों को उसको पैलने से कोई नहीं रोप सकता एक अंग्रेजी में कहावत है और नवाज़ इंटिंस टाइडिया उस टाइम है स्क्म आम आदमी पार्टी स्क्म इंडिया स्क्म has come. भारत का समय आ चुका है, कोई नहीं रोक सकता. और तीसरा कारण, ये क्यों हमेरे पीछे हाथ दो के बढ़े हैं? दिल्ली के कामों को रोकना चाते हैं, दिल्ली के अंदर जो शांदार काम हो रहे हैं, सिंगापूर की सरकार, सिंगापूर की सरकार पूरे दुनिया के मेर बुलाये उन्होंने, और केजरिवाल को बुलाया कि आके इनको जरासा सिखाओ कि आप दिल्ली में क्या काम करें, इससे बड़ी गर्व की बात क्या हो सकती है? दिल्ली के कामों की पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है, ट्रम्प साब की वाइफ आई थी, वो हमारे स्कू के और अप आप की जेल में डाला और अब अधुकेशन मिनिस्टर को इन्होंनेे जैल में डाला पर मैं दिल्ली के और देश के लोगों को यकीन दिलाना, चाहता हूं कि इस hasn'tie अपक. में न कब तक जेल में रखेंगे जूटा केस है कोट में जाके गिर जाएगा डांट पड़ेगी इनको देख लेना मनी से सौधिया जिए भाहर निकलाएंगे काम नहीं रुखेगा 75 साल में इन पार्टियों ने मिलके देश को बरबाद कर दिया 75 साल में कितने देश हम से आगे निकल गए क्यों हमारे में कोई कमी है भारत के लोगों में कोई कमी है सबसे intelligent लोग हैं भारत के लोग इन पार्टियों ने दगा दिया है इन्होंने लूटा है इन पार्टियों ने मिलके देश को लूटा है ये अपने लूट जारी रखना चाहते हैं लेकिन अब देश खड़ा हो रहा है दिल्ली से जो ये चिंगारी निकली है ये पूरे देश में फैलेगी है और इसे कोई नहीं रोक सकता because it's time has come अब देश खड़ा हो रहा है देश जाग रहा है देश ने देख लिया कि हो तो सकता था यार अगर दिल्ली में हो सकता तो 75 साल में क्यों नहीं हुआ बाकी देश में क्यों नहीं हुआ इन पार्टियों ने मिलके देश को जान भूच के गरीब रखा इन पार्टियों ने मिलके देश को जान भूच के अनपड रखा अब नहीं होगा अब मेरा देश दुनिया का नंबर वन देश बनके रहेगा तुम जितने मनीश से सूधिया को जेन में डालो जितने सतिंदर जयन को अर्विंद केजरिवाल को भी डालो सूली पे चड़ा दो खूब अर्विंद केजरिवाल निकलेंगे खूब मनीश सोधिया निकलेंगे अब तो देश आगे बढ़ेगा नमस्कार